कुही पुलिस थाना अंतर्गत डोंगरगांव शिवार में पुराने विवाद के चलते 16 नवंबर 2020 को छह आरोपियों ने मिलकर दो मित्रों की हत्या कर दी थी। इस मामले में पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर छह आरोपियों को पहले ही गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन इसमें फरार अन्य दो आरोपियों को पकड़ने में एलसीबी की टीम को पूरे एक साल बाद सफलता प्राप्त हुई। पकड़े गए दोनों आरोपियों का 19 अक्टूबर तक का पीसीआर पुलिस ने प्राप्त किया है।
पुलिस सूत्रों से प्राप्त जानकारी अनुसार मृतक कुणाल सुरेश चरडे और सुशील सुनील बावने दोनों Nagpur के दिघोरी परिसर निवासी आपराधिक छवि के थे। इनका आरोपियों के साथ विवाद चल रहा था। हत्या के दिन यानी 16 नवंबर 2020 को मौजा डोंगर गांव में मौका पाकर आरोपियों ने मिलकर धारदार हथियार और सीमेंट के कंक्रीट पोल से वार कर हत्या कर दी थी। इसके बाद सभी आरोपी घटनास्थल से फरार हो गए थे। घटना के बाद गांव में खलबली मच गई थी। पुलिस ने भी मामले की गंभीरता लेते हुए हत्या के मुख्य सूत्रधार जागेश्वर उर्फ बालू सतीश दुधनकर, नीलकमल नगर, दिघोरी, Nagpur, राहुल श्रावण लांबट बिड़गांव, Nagpur, निशांत प्रशांत शहारकर, खरबी रोड, शक्तिमान नगर, Nagpur तथा अन्य तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया था। इस हत्याकांड में फरार आरोपी रोहित दत्तू पाटनकर, नरसाला और अजिंक्य अशोक नागदव ने पारडी, Nagpur निवासी के बारे में एलसीबी की टीम को उनके घर में होने की गुप्त जानकारी मिली। सूचना के आधार पर एलसीबी की टीम ने रविवार को जाल बिछाकर इन दोनों को उनके घर से ही गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाई करने के बाद मामला कुही पुलिस थाने का होने से दोनों आरोपियों को कुही पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस इन दोनों आरोपियों को रविवार को न्यायालय में पेश कर 19 अक्टूबर तक का पीसीआर प्राप्त कर लिया। इस हत्याकांड में शामिल मास्टरमाइंड बालू दुधनकर, राहुल लांबट, निशांत शहारकर और इनके अन्य साथियों को पुलिस ने पहले ही गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद उनका पीसीआर भी लिया गया था, जिसके बाद इन सभी को Nagpur के मध्यवर्ती कारागृह में भेज दिया। इस कांड में दो आरोपी फरार थे, जिन्हें एलसीबी की टीम ने रविवार को धर दबोचा।